जिस वक्त देश की निगाहें लोकसभा चुनाव के नतीजे पर थी, उसी समय एक खेला हो गया। खेला ये हो गया, नीट एग्जाम का जो रिजल्ट है वो आना था 14 जून को, लेकिन वो अचानक से 4 जून को आ गया। अब सबसे बड़ा खेला ये है कि जो जिस जिस देश में जो नीट की जो परीक्षा होती है, इतनी कठिन परीक्षा मानी जाती है और NTA इसे कंडक्ट कराती है, इतना ध्यान रखा जाता है, और अचानक से 14 जून के बजाय 4 जून को रिजल्ट आ जाता है। और इसी पर alakh pandey सर हमारे साथ हैं और ये काफ़ी दिनों से जब से ये चीज़ें हुई है, इन चीज़ों को उठा रहे हैं, इस मुद्दे को, क्योंकि ये मुद्दा बहुत ही संकीर्ण है और काफ़ी जो छात्र हैं वो छात्र भी परेशान चल रहे हैं और जो छात्र हैं जो ट्विटर पे जैसे तमाम सोशल मीडिया साइट्स हैं उस पर अपनी आवाज़ उठा रहे हैं और उनका ये कहना है कि इस परीक्षा को रद्द कर दिया जाए, क्योंकि हाल ही में जो यूपी में जो गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, कई सारे ऐसे गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, उन्हें रद्द कर दिया जाता है। अब फिर नीट के जो students हैं वो भी मांग कर रहे हैं कि इसे भी रद्द कर दिया जाए। इतना विवाद क्यों है सर?
इतना विवाद इसलिए है क्योंकि जब से नीट की परीक्षा शुरू हुई है 2016 से लेकर अभी तक जब से NTA करा रहा है, पहले वर्ष ऐसा हुआ है कि सड़सठ बच्चों के 720 में से 720 नंबर आए हैं। कभी एक बच्चा, कभी दो बच्चा, तीन बच्चों के पूरे नंबर आते थे, पहली बार सड़सठ के आए हैं। दूसरा विवाद ये है कि छः बच्चे जो 720 में से 720 लाए हैं, ये एक ही शहर के एक ही सेंटर से थे, ऐसा कैसा मुमकिन है? तो इन सब की सफाई NTA ने जब दी तो उन्होंने कहा इस वर्ष हमने पहली बार बच्चों को ग्रेस नंबर दिए हैं, एक्स्ट्रा नंबर, उन बच्चों को ग्रेस नंबर दिए हैं जिनके सेंटर पे उनके टाइम का नुकसान हो गया था, पेपर मिलने में देरी हो गई, दो पेपर मिल गया, कुछ इस तरह का, तो ग्रेस नंबर। इस पे सबसे बड़ा सवाल ये है कि आठ साल से नीट का पेपर हो रहा है, हर वर्ष हम लोग देखते हैं कुछ ना कुछ सेंटर पर टाइम का नुकसान होता है, तो पहले क्यों नहीं ग्रेस मार्क्स मिल रहे थे, इसी वर्ष ग्रेस मार्क्स क्यों मिल रहे हैं, और वो ग्रेस मार्क्स किन बच्चों को मिल रहे हैं, कितनों को मिल रहे हैं, इस बारे में कोई सफाई नहीं थी। कल आई है, कल बोला पंद्रह बच्चों को ग्रेस नंबर दिए हैं जो कि चार स्टेट से हैं, कितना ग्रेस नंबर दिया नहीं बताया है, मतलब ट्रांसपेरेंसी नहीं है इसके अंदर, कोई सफाई नहीं है। और नीट का इससे कट ऑफ क्या हुआ है, बहुत ऊपर चला गया है। पहले 640 नंबर नीट में जो बच्चा लाता था हंसते हुए गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में चला जाता था दस हजार रैंक के साथ, इस वर्ष 640 नंबर पर रैंक बन रही है चालीस हजार, यानी अब उसको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिलने के चांसेस खत्म। बच्चा घर पे रो रहा है कि मैं अब और क्या कर दूं, कितने नंबर लेके आ जाऊं, 640 650 ले आया, अभी भी मैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में नहीं जा रहा हूं, ये चल क्या रहा है। तो अचानक से नीट में जो कट ऑफ है वो बहुत ऊपर चला गया है। NTA ने जो अभी सफाई दी है कि हमने पंद्रह बच्चों को ग्रेस नंबर दिए हैं, अगर पंद्रह ही बच्चे हैं तो इतना ऊपर कैसे कट ऑफ चला गया?
लेकिन लेकिन एक चीज हमें बताइए, इतना ज्यादा इतना ज्यादा जब कट ऑफ गया है, लेकिन फिर भी नंबर सात सौ सोलह, सात सौ अठारह, सात सौ उन्नीस, इतना नंबर कहाँ से टच कर पा रहे हैं? कहीं लीक का मामला है फिर ये?
देखिए, एक दूसरी कहानी जो साथ में चल रही है, और जो कहानी क्या है, जो सच्चाई है, जिसके ऊपर आर्टिकल है कि चार मई को, पांच मई को नीट का पेपर है, चार मई को पटना पुलिस ने अपनी एफआईआर में लिखा है नीट का पेपर लीक हो गया है। दस बारह न्यूज़ चैनल ने कवर किया कि पटना में न्यूज़ का पेपर लीक हो गया, तेरह लोग को पटना पुलिस ने अरेस्ट किया।
ये सारी चीज़ें हुई। दो दिन बाद वापस न्यूज़ आती है कि कोई पेपर लीक अभी कंफर्म नहीं कह सकते हम, हम श्योर नहीं है कि कोई पेपर लीक हो गया, अभी हम वी आर नॉट श्योर कि पेपर लीक है।
अच्छा।
और फिर जो पेपर लीक था वो उनको मिल गया, कहा इसको हमने कोर्ट में जमा कर दिया है, अब इसका मिलान करेंगे रियल पेपर से कि लीक है कि नहीं। आज एक महीना हो गया, अभी तक मिलान नहीं हो पाया। मेरे को तो मैं 20 मिनट में मिलान करके बता देता हूँ लीक है कि नहीं है पेपर, और अगर लीक नहीं है तो तेरह लोग अरेस्ट क्यों हो रखे हैं। तो ये भी एक मुद्दा चल रहा है कि कहीं पेपर लीक तो नहीं था। Supreme Court के पास वो केस पड़ा हुआ है, उसके ऊपर जजमेंट आया नहीं, रिजल्ट पहले आ गया है। तो इस तरह की धांधली है।
अच्छा, जब ये इन सब वो एक चीज़ होती है, एक एजेंसियां होती है ना जिसकी जांच करती हैं, वो एजेंसियां लगता है आवाज़ हमेशा सारे परीक्षाओं पे उठता है कि जांच होती है, लेकिन आपको लगता है जांच होके कुछ निष्कर्ष निकलता भी है कभी? कुछ परीक्षा ऐसी है, लोग बोलते हैं गवर्नमेंट वाले की जांच हो रही है, निष्कर्ष निकलेगा, कभी निष्कर्ष निकलता है आपको लगता है?
हाँ, नहीं, इस देश का ये दुर्भाग्य है कि निष्कर्ष यहाँ कम निकलता है और लोग बहुत जल्दी कहानियाँ भूल जाते हैं। मुझे सबसे डर तो इसी बात का है क्योंकि इस टाइम तो पूरे देश का ध्यान किस पे है? चुनाव पे है। पूरे देश का ध्यान किस पे है? चुनाव पे है कि इलेक्शन में कौन जीता, कौन हारा, कौन किसका पैर छू रहा है, सबका ध्यान इस पे है। हमारे देश में बच्चों की पढ़ाई कैसे चल रही है, एजुकेशन का स्टेटस क्या है। मतलब आज एजुकेशन मिनिस्टर की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए थी। तेईस लाख बच्चा जिस पेपर में बैठता है, बच्चा परेशान है, सड़क पे आ गया है, रो रहा है, डिप्रेशन में है। अब एजुकेशन मिनिस्टर का यहाँ पे एक बयान तो बनता था कि हम NTA के साथ बात कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, हम जांच कमेटी बैठा रहे हैं, हम उनसे डेटा मांग रहे हैं, कुछ नहीं। और NTA अपने आप कोई रिप्लाई नहीं देता। जब आप दो दिन बहुत सारे न्यूज़ चैनल पे जाएंगे, मैं दो दिन बहुत सारे न्यूज़ चैनल पे गया, लोगों से बात की, वीडियोस बनाया, वायरल हुए, ट्वीट किया, ट्वीट वायरल हुई, तब NTA ने एक जवाब दिया।
कुछ कुछ असर पड़ रहा है इससे आपकी आवाज़ों से?
जवाब आने लग गया है, कम से कम ये असर पड़ रहा है, पर टूटा फूटा जवाब आ रहा है। इसीलिए अब मैंने ये सोचा है कि आज मैंने जब इस तरह से काम नहीं बन रहा था मेल वेल से, तो आज मैंने NTA को फाइनली एक लीगल नोटिस भेजा बच्चों की तरफ से कि लीगल नोटिस यही था कि पंद्रह सौ तिरसठ कैंडिडेट का कम से कम हमें नाम, इनरोलमेंट नंबर, कितना ग्रेस नंबर दिया और इतना दे दिया कि सात सौ बीस पहुंच गया, ये राइट टू इक्वालिटी का पूरी तरह से वायलेशन है, तो हमें वो बता दें।
अच्छा, कुछ छात्र ये बोल रहे हैं कि जैसे अलग सर हैं, लोग हम लोग का जो सवाल है वो उठा रहे हैं, ऐसे कुछ लोग हैं आपके साथ जो हाईलाइटेड हैं, जो आपके साथ हैं और सवाल उठा रहे हैं कि सारी चीज़ें गलत हो रही हैं?
लोग डरते हैं सर।
क्यों ऐसा क्यों? अगर आप लोग सवाल नहीं उठाएंगे, आपके साथ के लोग सवाल नहीं उठा, आप तो नहीं डरते हैं, सवाल उठा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग क्या ऐसा डर है? कुछ डर बताइए हमें, किस प्रकार का डर है उन्हें? लीक का मामला उनसे भी है?
नहीं, लीक का मामला नहीं है, उनसे सबको डर लगता है कि अगर हम किसी सरकारी एजेंसी के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे तो हमारे साथ क्या-क्या हो सकता है, इस बात का डर है। मुझे नहीं है, मुझे लगता है अगर मेरे साथ कुछ होता भी है तो कम से कम मुझे ये सुकून तो रहेगा कि एक इंसान था जो सच बोलता रहा, लड़ता रहा।
सोशल मीडिया पे गजब का वायरल होते हैं आप, वायरल होते हैं, अवध सर वायरल होते हैं, खान सर वायरल होते हैं, इन लोगों का साथ है आपके साथ अभी इस समय ऐसे मुद्दों पर?
देखिए, नीट की जो परीक्षा है उसके सबसे ज़्यादा बच्चे हम Physics Wallah में पढ़ाते हैं, खान सर ज़्यादा स्टेट एग्जाम्स और ऐसे बच्चे पढ़ाते हैं। तो अभी तो मेरी उस मुद्दे पे मेरी इतना मैं बिजी था चार दिन से, मैंने उनको अभी आपने याद दिलाया तो आज मैं उनको मैसेज करता हूँ, मेरी उनसे बात भी नहीं हुई चार दिन से इस मुद्दे पे। तो हाँ, वैसे खान सर तो हमेशा इस मुद्दों के में हमेशा आगे बढ़ते हैं, आवाज़ उठाते हैं, मैंने देखा है।
और जिन छात्रों का अभी जो रिजल्ट लोग मांग कर रहे हैं कि रद्द कर दिया जाए, उन छात्रों पे क्या बीत रहा होगा? कुछ बच्चे ये बोल रहे हैं हमने तो परिश्रम करके नंबर लाया, फिर आप कैसे बोलते हैं लीक हो गया पेपर?
शिकार तो वो भी हो रहे हैं, फिर वो भी फंसे जा रहे हैं, वो तो मेहनत की है, फिर उनके लिए क्या रास्ता होगा, क्योंकि वो तो मेहनत की है।
आप कह रहे हैं अगर पेपर रद्द हो गया तो उनका क्या होगा जिनके नंबर आए हैं? बिल्कुल सही बात है, मैं भी इसी के साथ एग्री करता हूँ। अभी तो मैं कहता हूँ ये डिसीजन एक जांच कमेटी बैठे और वो बैठे देखे कितने बच्चों को ग्रेस नंबर दिया है, कितने बच्चों के पास लीक पेपर पहुंचा था, उन बच्चों को लिस्ट से हटाते हैं, उनका रीपेपर कराते हैं और बाकी बच्चों के जो नंबर है वो रहने देते हैं। पर क्या वो बच्चे सच में आइडेंटिफाई हो पाएंगे, मिल पाएंगे जिनको ग्रेस नंबर दिया है? क्या क्यों कठिन होगा?
कठिन होगा, बहुत ज़्यादा कठिन होगा।
NTA के पास तो डेटा होगा, उन्होंने खुद ही तो ग्रेस नंबर चढ़ाए, कितना कठिन होगा कंप्यूटर में?
कुछ लोग बोल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा कठिन हो जाएगा ये तो।
क्यों कठिन होगा? NTA ने खुद ही तो ग्रेस नंबर दिए, उनके कंप्यूटर में डेटा नहीं होगा किस बच्चों को कितना ग्रेस नंबर दिया है।
अच्छा, NTA जैसी बॉडी अगर ऐसी करती है, NTA की बॉडी पे आप क्या बोलेंगे? इस तरह की चीज़ें शोभा देती हैं NTA को?
शोभा तो बिल्कुल नहीं देती, ट्रांसपेरेंसी की बहुत ज़्यादा कमी है जो यहाँ पे होनी चाहिए थी। और पिछले आठ साल में मैंने कभी नहीं देखा कि ऐसा हुआ हो कि सड़सठ बच्चे सात सौ बीस लेके आए हों, रिजल्ट अचानक से इतनी जल्दी आ गया हो। तो बहुत सी चीज़ें ऐसी है जो इस वर्ष अचानक से हुई हैं, तो सवाल तो उठते हैं।
देखिए, ये तो नीट की बात रही, देश में तमाम ऐसे एग्जाम्स होते हैं, जो अगर हम यूपी गवर्नमेंट में जाएं, बिहार गवर्नमेंट में जाते हैं, तो हमेशा देखा जाता है बच्चे तैयारी करते हैं, लेकिन लास्ट में क्या होता है, पेपर लीक हो जाता है। और एक बड़ा मुद्दा है, सरकार को भी सोचना चाहिए। कई कोचिंग संस्थान हैं, जैसे alakh सर हैं, ऐसे संस्थान जो हैं अपनी आवाज़ उठाते हैं और लोग इस समय साथ भी दे रहे हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें गलत हो रही हैं और जो बच्चों का जो भविष्य होता है उस पर एक तरीके से खिलवाड़ भी नजर आ रहा है। ये तो
शिक्षा ना देश में कभी भी पहली प्रायोरिटी है ही नहीं, कभी नहीं रही देश की पहली प्रायोरिटी। अगर शिक्षा पहली प्रायोरिटी होती ना, आज न्यूज़ चैनल पे यही चल रहा होता कि देश में जो सबसे इंपॉर्टेंट लोग होते हैं, डॉक्टर बनते हैं, जो कोविड का इलाज करते हैं, भारत को कोविड से निकालते हैं, उन बच्चों के साथ अन्याय हो रहा है। ये कहीं न्यूज़ पे नहीं है, हर जगह इलेक्शन चल रहा है।
न्यूज़ संस्थान आवाज़ नहीं उठा रही है।
आप उठा रहे हैं सर, आप बिल्कुल उठा रहे हैं, कुछ न्यूज़ चैनल ने बिल्कुल काम किया है। मैं ओवरऑल, मैं आपकी बात नहीं कर रहा था सर, ओवरऑल आप देखो कहाँ न्यूज़ पे चल रहा है, हर जगह तो यही चल रहा है, कौन चुनाव जीता, किसने किसका पैर छुआ, कहाँ कौन स्टेज पे गिर गया, इसमें लोगों को बड़ा मजा आ रहा है। और आपको ये नहीं फर्क पड़ रहा है कि चार साल बाद जब आपका हार्ट अटैक आने वाला होगा और आप डॉक्टर के पास जाओगे, आपको पता नहीं कि वो डॉक्टर सच में था कि कैसे बना है, आपको नहीं पता है।
चलिए, आपसे बात करके अच्छा लगा, लेकिन उन बच्चों के लिए बताइए, अब लास्ट में जाते जाते ये बता दीजिए कि वो बच्चे क्या करें जिनका इन्वॉल्वमेंट नहीं है
जिनका इन्वॉल्वमेंट नहीं है वो बच्चे दो काम करें। पहली चीज़ कि जब हम NTA को लीगल नोटिस भेज रहे हैं, उसके बाद Supreme Court में हम जब आवाज़ उठाएंगे तो उनको उस केस के अंदर अफेक्टेड पार्टी वही है, तो हम उन्हीं के लिए आवाज़ उठा रहे हैं, तो वहाँ पे वो रहे हैं। दूसरी चीज़, सड़कों पे आके आंदोलन ना करें बच्चे, बिल्कुल ना करें। कहीं कोई हादसा हो जाएगा, मेरे देश का एक प्यारा बच्चा कुछ हो गया, मुझे बहुत दुख होगा। और तीसरी चीज़, कुछ बच्चे ना इस समय बहुत सारा र्यूमर, बहुत सारा व्हाट्सएप पे गलत गलत स्क्रीनशॉट उड़ा दे रहे हैं, जो चीज़ गलत है।
सोशल मीडिया पे, सोशल मीडिया।
इससे क्या हो रहा है कि आप ही का अभियान खराब हो रहा है, क्योंकि आपने ऐसे स्क्रीनशॉट उड़ाए, अगर वो वायरल हुए तो NTA आके बोलेगा देखिए चार स्क्रीनशॉट इसमें से जो थे वो सारे झूठ थे, और फिर क्या होगा, उनका पक्ष और स्ट्रांग हो जाएगा। तो इस समय बच्चों से यही विनती है कि जो सच है वही चीज़ आगे लेके आए, गलत गलत स्क्रीनशॉट एडिट एडिट करके चीज़ें ना करें।
चलिए देखिए, अलग सर थे जो जिन्होंने बताया कि अगर आपको आंदोलन करना है तो शांतिपूर्वक करिए और हमारा साथ दीजिए, इससे आपका भी फायदा होगा और हमारा भी फायदा होगा। लेकिन सर बिहार में कुछ एग्जाम्स हुए थे, जो बच्चे बोला गया था साथ देने के लिए, वो सड़क पे आके बहुत ज़्यादा उपद्रव भी किए थे, बहुत ज़्यादा बवाल हुआ था, आपको पता ही होगा।
क्या करें बच्चे, करें क्या?
हम्म, और
अभी नीट में बच्चे, आप बताओ नीट का रिजल्ट आता है, पहली बार आठ साल में आपने ग्रेस नंबर दिया तो आपकी जिम्मेदारी बनती है रिजल्ट के साथ बताने की, क्यों नहीं बताया? जब बच्चों ने पूछना स्टार्ट किया, पूछना नहीं, चिल्लाना, रोना धोना, वीडियो, ट्वीट, मेल, तब एक छोटा सा रिप्लाई आता है कि हाँ हमने थोड़े से ग्रेस नंबर दिए, सात सौ अठारह, सात सौ उन्नीस आया। फिर बच्चों ने पूछा सात सौ बीस, सात सौ बीस, सात सौ बीस कैसे आया? फिर दो दिन रोए धोए चिल्लाए सड़कों पे आए, फिर एक रिप्लाई आता है हाँ वो छह बच्चे जो सात सौ बीस आए ना एक सेंटर से, वो ग्रेस नंबर से आए हैं।
अच्छा, इतनी ज़्यादा स्ट्रांग एजेंसी एनटीए है, लेकिन सर चौदह तारीख को लाने वाले थे, अब लेके आते हैं चार तारीख को।
नहीं, ये तो अच्छी बात है, अगर वैसे देखें तो अच्छा किया रिजल्ट जल्दी ले आए।
और उसी दिन, वही दिन क्यों डिसाइड हुआ चार तारीख ही?
जिस दिन जिस क्या सोचना क्या, सब सब सबको सबको दिखता है वो चीज़, पर ये तो पर ऐसे देखा जाए तो अच्छी बात है रिजल्ट जल्दी निकाला, पर सही तो निकालें।
सोचिए थोड़ा सा, सोचने पे इंसान चार तारीख ही क्यों डिसाइड हो गया? हाँ हाँ,
मुझे कोई दिक्कत नहीं, आप इलेक्शन वाले दिन रिजल्ट निकाल दो, सही रिजल्ट निकालो, ट्रांसपेरेंट रिजल्ट निकालो, चीज़ें बताओ कि हमने क्या किया है, किस बेसिस पे किया है, ग्रेस नंबर देने का प्रावधान कहाँ है। इन्होंने बोला Supreme Court के 2018 का हमने जजमेंट यूज किया है, अब वो जजमेंट क्लैट के एग्जाम का है, क्लैट का एग्जाम ऑनलाइन एग्जाम है, क्लैट के एग्जाम में साठ हजार बच्चा बैठता है, क्लैट के एग्जाम का नेचर अलग है, ये एग्जाम ऑफलाइन एग्जाम है, इसमें तेईस लाख बच्चा बैठता है, इसमें साइंस का नेचर है। तो क्या और Supreme Court ने उस जजमेंट में ये बोला भी नहीं है माननीय Supreme Court ने कि इसको आप आगे सारे एग्जाम पे यूज कर लेना, तो इन्होंने किस बेसिस पे यूज किया और इसी वर्ष क्यों यूज किया, हर वर्ष क्यों नहीं यूज कर रहे थे जब बच्चों का पेपर छूट रहा था, अचानक से इस वर्ष। दूसरी बात, अगले वर्ष क्या होगा, बच्चे अपना सेंटर पे जाएंगे, इन्विजिलेटर्स कहेंगे सर कॉपी मत बांटना, पंद्रह मिनट रुक जाओ बस, हमसे साइड से पैसा ले लेना बाद में। और इन्विजिलेटर को मिलता ही कितना है सेंटर पे, दुर्भाग्य देश का पाँच सौ हजार रुपए। तो बच्चा कहेगा सर रुक जाओ, पेपर मत बांटना, सीसीटीवी में रिकॉर्ड हो जाएगा, पंद्रह मिनट एक घंटा पेपर मत बांटना। नेक्स्ट ईयर आप देखिए लिस्ट कितनी बड़े होने वाली है, जो उन्होंने रास्ता खोला है ना, ये रास्ता इतना गंदा खोला है। और कल नोटिस जब दी उसके अंदर ये भी नहीं बताया कि हम क्या क्या अब मेजर्स लेंगे इस चीज़ को रोकने के लिए, क्यों ये हुआ था, कैसे इंश्योर करेंगे अगली बार ऐसा ना हो।
कठिन होगा डगर।
मतलब अब हर बार ग्रेस नंबर बटेंगे, अब कोई बच्चा सेंटर पे जाके पेपर ही नहीं देगा, बैठा रहेगा कि चलो टाइम लॉस।
चलिए सर, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपसे बात करने के लिए। अब आने वाला जो सफ़र होगा बहुत मुश्किल होगा कुल मिलाकर। अब सरकार इस पर क्या रुख करती है, कैसे जांच करती है, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल आप देखते रहिए India News का डिजिटल प्लेटफॉर्म। बहुत अच्छा।